नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने YouTube चैनल पे। CTET परीक्षा 2022 के छात्रों के लिए अभी अभी सीबीएसई ने एग्जाम डेट जारी कर दी है और साथ ही साथ एडमिट कार्ड पर सबसे बड़ा बदलाव, जितने भी हमारे छात्र CTET 2022 की परीक्षा देने जा रहे हैं उनके लिए आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने जा रही है, तो अंत तक बने रहें। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, ताकि आगे भी CTET परीक्षा से रिलेटेड अपडेट आप सभी तक सबसे पहले बिल्कुल सटीक पहुँचाई जाती रहे। तो सीबीएसई CTET 2022 के छात्रों के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी का वेट खत्म होता हुआ CTET 2022 का एडमिट कार्ड, जी हाँ दोस्तों, एडमिट कार्ड एग्जाम डेट पर अभी अभी एक काफ़ी महत्वपूर्ण नोटिस सीबीएसई CTET के छात्रों के लिए जारी हो चुकी है। सीबीएसई ने अभी अभी 30 लाख से ज़्यादा उम्मीदवारों के इस बार साली शामिल होने की ऑफिशियल जो है घोषणा कर दी है। और आपको बता दें, अपडेट आ रही है कि 28 तारीख यानी कि 28 दिसंबर से सीबीएसई यहाँ पे CTET 2022 के एग्ज़ाम जो है शुरू कराने जा रहा है। 28 दिसंबर से लेकर 18 जनवरी 2023 तक ये एग्ज़ाम चलने वाले हैं। जितने भी हमारे छात्र एग्ज़ाम डेट का वेट कर रहे थे उनका तो वेट खत्म होता हुआ नज़र आ रहा है। सबसे पहली तो ये खबर, दूसरी खबर आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि आप सभी के एग्ज़ाम में काफ़ी बड़े परिवर्तन हो चुके हैं। सात दिन पहले आपका admit card official site C TET dot N I C dot in पर बाईस तारीख तक जारी हो जाएगा, बाईस दिसंबर तक। और इसके साथ ही साथ इस बार जो है तीस लाख से ज़्यादा छात्रों के अप्लाई होने के कारण एग्ज़ाम आपका बीस दिन से ज़्यादा चलने वाला है। इस बार नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला नया लगेगा और साथ ही साथ जनरल वालों की कट ऑफ घटेगी और साथ ही साथ निगेटिव मार्किंग इस बार किसी भी प्रकार की नहीं होगी। पेपर दो और पेपर एक, पेपर फर्स्ट और सेकंड का जो पैटर्न होगा वो दोस्तों आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा इजी टू मॉडरेट होगा। और साथ ही साथ आपको बता दें, इस बार CTET 2022 का रिजल्ट भी 15 से 20 दिन के अंदर अंदर जारी कर दिया जाएगा। सीबीएसई CTET 2022 के छात्रों के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी आती हुई, जितने भी छात्र एग्जाम डेट का वेट कर रहे थे उनका वेट खत्म होता हुआ। आगे इससे रिलेटेड जो भी अपडेट आएगी आप सभी तक सबसे पहले बिल्कुल सटीक पहुँचाई जाती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।